और इस बीच एक बड़ी खबर आ रही है, Aryan Khan की जमानत के लिए नई कानूनी रणनीति बनाने की जानकारी है। Shahrukh खान ने नई कानूनी रणनीति बनाई है।
जी हां, करंजवाला कंपनी आर्यन की कानूनी लड़ाई लड़ेगी। मुकुल रोहतगी भी लंदन से भारत रवाना। मुकुल रोहतगी हाईकोर्ट में आर्यन का पक्ष रखेंगे।
बहुत बड़ी खबर है ये। मुकुल रोहतगी जाने माने वकील हैं और Aryan Khan का पक्ष रखने वाले हैं। आज सुनवाई भी कोर्ट में होनी है, बेल मिलेगी या नहीं Aryan Khan को, यह देखने वाली बात होगी। मुकुल रोहतगी पक्ष रखेंगे Aryan Khan की तरफ से, तो कानूनी रणनीति बदली गई है। Shahrukh खान ने करंजावाला कंपनी से Aryan Khan की कानूनी लड़ाई लड़ने के लिए कहा है और मुकुल रोहतगी देखिए लंदन से भारत रवाना हो गए।
आज Aryan Khan मामले में हाईकोर्ट में सुनवाई होनी है। ऐसे में Shahrukh खान लगातार कोशिश कर रहे थे कि Aryan Khan को जमानत मिल जाए, लेकिन नहीं मिली। ऐसे में अब Shahrukh खान ने नई कानूनी प्रक्रिया, नए लोगों के साथ, नए वकीलों के साथ अब आर्यन आर्यन खान के लिए कानूनी लड़ाई लड़ने की कोशिश की है। करंजवाला नाम की जो फर्म है उससे उन्होंने बातचीत की है और मुकुल रोहतगी हाईकोर्ट में आर्यन का पक्ष।
सिद्धांत हमारे साथ जुड़ गए हैं। सिद्धांत, क्या जानकारी है? और
जी देखिए बिल्कुल, क्योंकि अभी तक सतीश माने शिंदे और अमित देसाई अपीयर हो रहे थे Aryan Khan के लिए, लेकिन अब पूरी जो लीगल स्ट्रैटेजी उसको बदला गया है। करंजावाला को रोपिन किया गया है, उनके साथ बैठ के स्ट्रैटेजी बनाई गई और सूत्र जो बता रहे हैं वो ये है कि मुकुल रोहतगी बाकायदा लंदन से फ्लाइट लेके इंडिया आ, आ रहे हैं और आज वो हाईकोर्ट में अपीयर होंगे। अब उनका ये अपीयरेंस फिजिकल होगा या वर्चुअल, ये जो है देखने वाली बात होगी। बट फिलहाल जो हमें सूत्र बता रहे हैं वो यही है कि Mukul Rohatgi is going to appear for Aryan Khan today. आज मुकुल रोहतगी अपीयर होंगे और, और आज की जो जिरह होने वाली है वो इसीलिए काफी इंटरेस्टिंग होने जा रही है।
और ये जो लगातार पिछले दो तीन दिन से इस खबर में डेवलपमेंट भी हो रहे हैं समीर समीर वानखेड़े का, और ये जो हमारे प्रभाकर सेल हैं जिनके एफिडेविट भी लगातार हमने दिखाया, केपी गोसावी के भी बयान आए, क्या वो इस आज की सुनवाई पर असर डालेगा?
जी बिल्कुल, देखिए क्योंकि ncb अपनी ओर से एफिडेविट फाइल करने जाएगी कैसे समीर वानखेड़े को जांच नहीं की करने दिया जा रहा है, तो यही वजह है कि आज दोनों ओर से सुनवाई शुरू होने से पहले इस तरह की तमाम दलीलें दी जाएंगी कि कैसे जांच को डिरेल किया जा रहा है और साथ ही साथ Aryan Khan की ओर से ये बताया जाएगा कि भाई कैसे उनको जेल में रखा जा रहा है और एक जैसे कहते हैं कि एक वेंडेटा के तहत ncb ये पूरी कार्रवाई कर रही है।
जी। सिद्धांत, मेरा सवाल आपसे था कि अमित देसाई और सतीश मान शिंदे जैसे दो बड़े वकील इस मामले में सुनवाई कर रहे हैं, इस मामले की चीजों को देख रहे हैं, समझ रहे हैं। ऐसे में मुकुल रोहतगी को इन करना, करंजवाला से बात करना, क्या Shahrukh खान को अब इन पे भरोसा नहीं रहा इन दो वकीलों पर? चलिए फिर से रुख करेंगे सिद्धांत का। मेरे सहयोगी उनका फोन कॉल कट गया है, मैं दोबारा उनके पास लौटूंगा। लेकिन बड़ी खबर यह है कि Aryan Khan का केस अब मुकुल रोहतगी लड़ने जा रहे हैं। हाईकोर्ट में आज उनका पक्ष रखेंगे। करंजवाला जो एक लीगल फर्म है, लॉ फर्म है। अब शाहरुख खान ने उनके साथ बातचीत की है, उनको अपॉइंट किया है aryan khan की जमानत के लिए, aryan khan से जुड़े मामलों को देखने के लिए। तो अमित देसाई और सतीश मानशिंदे अब तक इस मामले की सुनवाई देख रहे थे, लेकिन तमाम कोशिशों के बाद भी ज्योत्सना जमानत नहीं मिली। शायद यही वजह थी कि शाहरुख खान ने अब एक नई लॉ फर्म और एक नए वकील का रुख किया है।
बिल्कुल 11 से 12 बजे के बीच कभी भी सुनवाई शुरू हो जाएगी बॉम्बे हाई कोर्ट में। देखिए जमानत मिलती है aryan khan को नहीं, ये देखने वाली बात होगी, लेकिन नई लीगल टीम की तैयारी के साथ अब आगे शाहरुख खान बढ़ते हुए नजर आएंगे। आज देखिए अपीयर हो रहे हैं मुकुल रोहतगी, शाहरुख शाहरुख खान के बेटे aryan khan की तरफ से पक्ष रखेंगे। अभी तक सतीश मानशिंदे और अमित देसाई अपीयर हो रहे थे कोर्ट में और आर्यन की तरफ से दलील रखी जा रही थी और अब नई कानूनी रणनीति आपको आज नजर आएगी कोर्ट में भी। तो देखते हैं, अभी तक तो जमानत नहीं मिल पाई aryan khan को, अब आज क्या कुछ दलीलें कोर्ट में दी जाएंगी। बॉम्बे हाई कोर्ट में अब यह मामला पहुंच चुका है, लेकिन जानकारी इस बीच ये भी आ रही है कि जो अमित देसाई हैं और सतीश मानशिंदे हैं वो भी कोर्ट में मौजूद रहने वाले हैं और हमारे रिपोर्टर्स ग्राउंड जीरो पर मौजूद हैं मुंबई में।
जी हाँ।
शिवानी हो, सिद्धांत हो, सब एक एक अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं। अरुणिल भी एक एक तस्वीर आप, आपके सामने रख रहे हैं। और आपको बता दें मुकुल रोहतगी आज अपेयर होने के लिए लंदन से दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं, पहुंचेंगे बॉम्बे उसके बाद और वहां पर बॉम्बे हाईकोर्ट में इस सुनवाई के दरमियान मौजूद रहेंगे। aryan khan की तरफ से पक्ष रखने वाले हैं मुकुल रोहतगी।
जी हाँ, शाहरुख खान अब एक नई लीगल टीम के साथ मूव इन कर रहे हैं। मुकुल रोहतगी आज हाई कोर्ट में सुनवाई होनी है aryan khan की जमानत पर, वो लीड अप करेंगे मुकुल रोहतगी। हालांकि अमित देसाई और मानशिंदे भी कोर्ट में मौजूद रहने वाले हैं। तीन अक्टूबर को aryan khan की गिरफ्तारी हुई थी। तमाम दलीलों, तमाम सबूतों और तमाम बातचीत के बाद भी एनडीपीएस कोर्ट और सेशन कोर्ट से aryan khan की जमानत याचिका खारिज हो गई थी। शायद यही वजह है कि अब शाहरुख खान ने एक नई लीगल टीम का रुख किया है। करंजवाला एक लीगल फर्म है जिसके जिसकी ओर से मुकुल रोहतगी अब aryan khan का केस देखेंगे। हाई कोर्ट में आज पेशी होनी है ग्यारह से बारह बजे के बीच। किसी भी वक्त aryan khan मामले की सुनवाई मुंबई हाई कोर्ट में शुरू हो सकती है। एनडीपीएस कोर्ट और सेशन कोर्ट ने aryan khan की जमानत याचिका को खारिज कर दिया था। मुकुल रोहतगी लंदन से भारत पहुंच रहे हैं फ्लाइट लेकर और वो आज हाई कोर्ट में aryan khan का पक्ष रखेंगे। लेकिन बड़ी बात यह है कि तमाम कोशिशों के बाद भी अभी तक जमानत नहीं मिल पाई है aryan khan को और शाहरुख खान इसे लेकर बेहद चिंतित थे। वो मिलने भी गए थे आर्थर रोड जेल में और वहां पर भी जो बातचीत हुई इससे यही था कि उन्हों उनको इस बात की चिंता जरूर है कि जब उन्होंने कंज्यूम नहीं किया ड्रग्स, उनके पास ड्रग्स नहीं मिला, कैश नहीं मिला, तो सेक्शन 29 जो कि साजिश बताई जाती है इस पूरे मामले में, उसके बिना पर कैसे aryan khan को जमानत न मिले। दूसरा भी ncb के कामकाज के तरीके पर भी लगातार सवाल खड़े किए जा रहे थे। हालांकि सेशन कोर्ट और एनडीपीएस कोर्ट ने जमानत याचिका खारिज कर दिया aryan khan की। अब आज हाई कोर्ट में 26 अक्टूबर की तारीख मुकर्रर की गई थी। आज 11 से 12 बजे के बीच हाई कोर्ट में aryan khan की जमानत याचिका पर सुनवाई होगी। लेकिन बड़ी बात यह है कि अमित देसाई वहां मौजूद रहेंगे, सतीश मानशिंदे वहां मौजूद रहेंगे, लेकिन अब जो लीड करेंगे वो मुकुल रोहतगी करेंगे।
देश के बड़े वकील हैं, तमाम क्रिमिनल केसेस में महारत हासिल है उनकी, तमाम बड़े सेलिब्रिटीज के केस वो लड़ते रहे हैं, तमाम राजनेताओं के केस वो लड़ते रहे हैं। तो अब शाहरुख खान की ओर से अब मुकुल रोहतगी बॉम्बे हाई कोर्ट में आज जब सुनवाई शुरू होगी Aryan Khan मामले की तो वो लीड करेंगे। हालांकि दोनों पुराने वकील शिंदे, मानशिंदे और अमित देसाई कोर्ट में मौजूद रहने वाले हैं। करंजावाला कंपनी जो कि एक लीगल फर्म है, अब ये Aryan Khan का केस देख रही है। और अहम बात यह है कि अब देश के तीन सबसे बड़े वकील Aryan Khan का केस देख रहे हैं, सतीश मानशिंदे, अमित देसाई और मुकुल रोहतगी। तो तीन वकीलों की तिकड़ी ये देखने वाली बात होगी ज्योत्सना, क्या आज Aryan Khan को हाईकोर्ट से राहत दिलवा पाती है?